Welcome to hard work. ये क्लास इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल और इंस्ट्रूमेंटल स्टूडेंट्स के लिए चल रही है। इस सीरीज़ में हम एक्सपेक्टेड एमसीक्यू डिस्कस करते हैं, वो भी पूरे डिटेल्स एक्सप्लेनेशन के साथ, जो आने वाली एग्ज़ाम जैसे DFCCIL, ISRO, DRDO, NPCIL, JE या AE पोस्ट के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अगर आप इसका पीडीएफ या प्रीवियस ईयर का पेपर और एनी अदर इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं।
है the output of the four into one multiplexer shown in the figure is. Four is to one mux का एक फिगर दिया हुआ है और इसका आउटपुट हमें कैलकुलेट करना है। मल्टीप्लेक्सर वर्क कैसे करता है, अगर इसकी ट्रूथ टेबल की बात करें, फोर इंटू वन मक्स की ट्रूथ टेबल की बात करें तो हमेशा जो है मल्टीप्लेक्सर में सिलेक्शन लाइन होते हैं। ये दो फोर इज टू वन है तो इसका दो सिलेक्शन लाइन होगा एक्स और वाई। एक्स और वाई दो सिलेक्शन लाइन है तो इसमें चार कंडीशन हो सकती है, zero zero, zero one, one zero and one one. According to this selection line, selection line में जैसा कंडीशन होगा उस कंडीशन से ये इनपुट सिलेक्ट होता है और ये इनपुट आउटपुट पे अपेयर होती है। तो इसकी ट्रूथ टेबल देखें तो सिलेक्शन लाइन हो गया हमारा एक्स एंड वाई और आउटपुट यहाँ पे दिया हुआ है, एक आउटपुट हो गया ये आउटपुट। ओके, सो जीरो जीरो के केस में, जीरो जीरो के केस में क्या होगा, ये इनपुट आई जीरो को सिलेक्ट करेगा। जीरो वन के केस में क्या होगा, I one को सिलेक्ट करेगा और वन जीरो के केस में क्या होगा, आई टू को सिलेक्ट करेगा। उसी तरह वन वन के केस में ये I three को सिलेक्ट करेगा। अब इसकी एक्सप्रेशन की बात करें, ये आउटपुट से अगर इसका एक्सप्रेशन बनाया जाए तो आउटपुट यानी कि जेड इक्वल टू क्या हो जाएगा, फर्स्ट है जीरो जीरो यानी कि X bar and Y bar, X bar Y bar and I zero. इस केस में क्या है, एक्स बार वाई बार में आउटपुट हमारा आई आई जीरो को सिलेक्ट करेगा। Okay, plus X bar X bar and Y, X bar Y I one plus X Y bar, X Y bar के साथ क्या है आई टू और plus X Y one one है तो I three. Okay, अब देखते हैं X bar Y bar I zero, I zero में क्या दिया हुआ है, आई जीरो में इनपुट हमारा दिया हुआ है एक्स, तो आई जीरो की जगह हम लोग लिखेंगे X plus X bar Y. I one में क्या इनपुट है, I one में इनपुट कनेक्ट है हमारा पाँच वोल्ट। पाँच वोल्ट मीन्स लॉजिक वन, डिजिटल में पाँच वोल्ट कहने का मतलब है logic one. So logic one, so I one का वैल्यू क्या हो जाएगा one plus X Y bar I two, I two का वैल्यू भी फाइव वोल्ट है, सो ये लॉजिक वन plus X Y, I three का वैल्यू क्या है, I three का इनपुट दिया हुआ है वाई। तो अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे इस एक्सप्रेशन पे देखें तो x dot x bar equals to होता है जीरो, सो ये पूरा टर्म जीरो हो जाएगा, प्लस यहाँ पे x bar and y one के साथ अगर मल्टीप्लाई करें तो प्लस यहाँ पे x and y बार यहाँ पर भी वन से मल्टीप्लाई हो रहा है, प्लस यहाँ पे y और y दो कॉमन है और y dot y equal to क्या होता है, single y, so x and y. Okay, अब अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, अगर ये टर्म और ये टर्म में देखें तो यहाँ से हम कॉमन निकाल सकते हैं y, y common निकलेगा तो क्या लिखेंगे, x bar plus x, okay, and plus यहाँ पे क्या है, x and y बार। अब x bar x bar plus x equal to होता है वन, सो ये टर्म हमारा क्या हो गया वन, तो y plus x and y bar. So अगर ऑप्शन में देखें तो ऑप्शन डी जो है हमारा आंसर से मैच कर रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In a bipolar transistor biased in the forward active region, the base current is IB equal to 50 microampere and the collector current is IC equals to दिया हुआ है 2.7 milli ampere. The alpha is, alpha का वैल्यू निकालने को बोला है। गिवन क्या है, बेस करंट, बेस करंट कितना दिया हुआ है, base current it is IB equals to दिया हुआ है 50 माइक्रो एम्पियर, राइट। और क्या दिया हुआ है, आईसी दिया हुआ है, आईसी इक्वल्स टू कितना दिया हुआ है, आईसी इक्वल्स टू दिया हुआ है 2.7 मिली एम्पियर। और क्या कहा हमें, अल्फा फाइंड करना है। अल्फा क्या होता है, अल्फा हम कहते हैं करेंट, अल्फा कहते हैं current ampli amplification, current amplification factor. Alpha होता है करंट एम्पलीफिकेशन और इसी को कहा जाता है करंट गेन भी। अल्फा को करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर और करंट गेन भी कहा जाता है। अल्फा का, अल्फा का वैल्यू क्या होता है, अल्फा इक्वल्स टू होता है IC divided by IE. Okay, alpha equal to होता है आईसी डिवाइडेड बाय आई। अब हमें आईसी तो पता है बट I नहीं पता है, तो first we need to find I. I के लिए क्या करेंगे, आई के लिए I equals to होता है आईबी प्लस आईसी और ये, ये कहलाता है ट्रांजिस्टर इक्वेशन। ओके, अब यहाँ पे वैल्यू पुट कर देते हैं, आईबी और आई, आईसी हमें पता है। आईबी कितना दिया हुआ है, 50 into ten to the power minus six plus two point seven into milli ampere यानी ten to the power minus three. अब इसे अगर हम कैलकुलेट करें तो कैलकुलेट करने के बाद ये आता है two point seven five into ten to the power minus three ampere. Okay, so अब आई का वैल्यू आ गया। अब आई का वैल्यू आ गया तो इसे हम अल्फा के वैल्यू में पुट कर देते हैं। अल्फा इक्वल टू क्या है, अल्फा इक्वल टू है I C by I. So I C का वैल्यू कितना दिया हुआ, I C equal to two point seven milli ampere, okay, divided by ये कितना है आया हम लोग का I two point seven five milli ampere आया हुआ है। So milli to milli cancel, और ये कैलकुलेट करें तो ये कैलकुलेट करने के बाद आ जाएगा zero point nine eight two. ये मेरा अल्फा का वैल्यू आ गया। सो अल्फा का आंसर हो जाएगा zero point nine eight two यानी ऑप्शन सी। इसमें एक हमेशा याद रखें, ये जो करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर होता है that is alpha, alpha का वैल्यू जो है वो ऑलवेज लेस देन वन होता है। ये कभी कभी एग्जाम्स में डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं कि अल्फा का वैल्यू क्या होता है, वो लेस देन वन होता है, और बीटा जो है बीटा हमेशा ग्रेटर देन वन होता है। ओके, ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, probability that an electron in a metal occupies the Fermi level at any temperature is. Okay, Fermi level के बारे में पूछा है। फर्मी डायक फंक्शन, एक फर्मी डायक फंक्शन होता है, Fermi Dirac function. So Fermi Dirac function की बात करें, that is F of E, F of E, F of E, F of E equal to क्या होता है, F of E equal to है one by one plus e to the power E minus E F और डिवाइडेड बाय के टी। ओके, ये है फर्मी डायक फंक्शन। अब क्वेश्चंस में क्या बोला है, क्वेश्चंस में एक चीज मेंशन किया हुआ है, electron in metal occupies the Fermi level. इसका कहने का क्या मतलब हो गया, जो इलेक्ट्रॉन है that is ई जो है वो फुल्ली ऑक्यूपाई कर रहा है फर्मी लेवल को, यानी कि ई बराबर है फर्मी लेवल के। इलेक्ट्रॉन जो है ये इलेक्ट्रॉन बराबर है फर्मी लेवल के। तो इसे जब हम यहाँ पे पुट करते हैं तो F of E equals to क्या हो जाएगा, one by one plus e to the power यहाँ पे ई और ई एफ के जगह अगर हम लोग ई पुट कर दें डिवाइडेड बाय के टी, तो अब वैल्यू क्या निकल के आ जाएगा, one by one plus e to the power zero. Alright, so e to the power zero equal to क्या होता है, वन प्लस ई पावर जीरो का value one. Okay, so one by two और वन बाई टू को हम लोग लिखते हैं zero point five, zero point five लिख सकते हैं। सो जीरो पॉइंट फाइव हमारा क्या आ जाएगा answer, option C is the right answer. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ट्रांसमिशन लाइन से क्वेश्चन है। ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन लाइन से क्या क्वेश्चन है, when a lossless transmission line is terminated by a resistance equal to surge impedance, okay, then what is the value of the reflection coefficient. Reflection coefficient का वैल्यू पूछा है। क्वेश्चन में कह रहा है वह रेजिस्टेंस जिसके द्वारा ट्रांसमिशन लाइन टर्मिनेट हो रहा है, मतलब क्या दिया हुआ है, लोड इंपिडेंस दिया हुआ है पहला तो, और क्या बोल रहा है, लोड इंपिडेंस जो है वो इक्वल है किसके, सर्ज इंपिडेंस के। सर्ज इंपिडेंस कहने का क्या मतलब हुआ, करेक्टरिस्टिक इंपिडेंस, that is कहना चाह रहा है कि लोड इंपिडेंस जो है वो बराबर है जेड नॉट के। Okay, Z L equal to Z naught, Z L होता है हमारा लोड इंपिडेंस और जेड नॉट होता है हमारा कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस। तो पूछा क्या है, what is the value of reflection coefficient. Reflection coefficient को हम लोग डिनोट करते हैं इससे, और रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट इक्वल्स टू क्या होता है, Z L minus Z naught divided by Z L minus Z L plus Z naught. Okay, Z L minus Z naught, Z L plus Z naught, ये जनरल फॉर्म है रिफ्लेक्शन किसका, रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट का, reflection coefficient. Okay, reflection coefficient का जनरल फॉर्म है। तो यहाँ पे क्या बोला है, Z L equal to Z naught put करने को बोला है, तो हम इसका वैल्यू रख देते हैं Z L minus Z naught की जगह जेड एल पुट कर देते हैं, Z L plus Z L कर दिया, इसका वैल्यू क्या आ जाएगा, वैल्यू जीरो आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। जीरो क्या है, option C is the correct answer. तो हमेशा याद रखें जब भी ट्रांसमिशन लाइन में Z L, Z L equal to Z naught हो, that is characteristic impedance equal to load impedance हो, तो रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट, रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट हमेशा क्या होता है, हमेशा जीरो होता है। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन भी अगेन ट्रांसमिशन लाइन से क्वेश्चन है। If lossless line is terminated with load impedance 40 plus J30 ohm, okay, then the line for minimum possible standing wave ratio SWR will be. इसमें SWR पूछा है, SWR कहने का मतलब क्या हो गया, स्टैंडिंग वेव रेशियो पूछा है। दिया हुआ क्या है, load impedance, load impedance that is Z L दिया हुआ है। जेड एल इक्वल टू कितना दिया हुआ, forty plus, forty plus J, forty plus J thirty ohm दिया हुआ है। जेड एल का वैल्यू दिया हुआ है, और हमें क्या बोला है कि मिनिमम वैल्यू के लिए ऐसे एस डब्ल्यू आर जो है, S W R the line क्या लिखा है, the line for minimum possible S W R, S W R के मिनिमम वैल्यू के लिए हमें क्या करना है, जेड नोट फाइंड करना है। ओके, जेड नोट फाइंड करने को बोला है।
अब जेड नोट फाइंड करने को बोला है, तो जेड नोट फाइंड करने को बोला है तो कैसे करेंगे जेड नोट फाइंड? आ, तो एक हमेशा इसमें याद रखें कि एस डब्ल्यू आर जो है standing wave ratio, standing wave ratio का जो ये है एस डब्ल्यू आर का रेंज जो होता है वो होता है वन एस डब्ल्यू आर और इन्फिनिटी। ओके, मतलब एस डब्ल्यू आर यहाँ पे मिनिमम है, मिनिमम वैल्यू होता है वन और मैक्सिमम वैल्यू होता है इन्फिनिटी एस डब्ल्यू आर का। ओके, सो एस डब्ल्यू आर का ये होता है। एस डब्ल्यू आर की फार्मूला देखें तो S W R that is standing wave ratio equals to होता है one plus mod of reflection coefficient divided by one minus one minus mod of reflection coefficient. Reflection coefficient का भी हमने फार्मूला देखा था, वो क्या था? रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट इक्वल टू क्या था? Reflection coefficient equal to Z L minus Z naught divided by Z L plus Z naught. ये रिफ्लेक्शन कोफिशिएंट का फार्मूला होता है। तो हमें कहा क्या है, बोल ये रहा है कि यदि एस डब्ल्यू आर मिनिमम हो, यानी कि एस डब्ल्यू आर का वैल्यू अगर मिनिमम कहने का मतलब क्या है, S W R equal to one हो, S W R equal to one हो तो आ, तो जेड नोट का वैल्यू क्या होगा। तो हमेशा याद रखें जब भी जब भी S W R S W R equal to one हो तो इस केस में जो लोड इम्पिडेंस होता है वो बराबर होता है जेड नोट के। जब भी S W R standing wave ratio minimum हो, that is उसका वैल्यू वन हो, तो हमेशा करेक्टरिस्टिक इम्पिडेंस जो है वो लोड इम्पिडेंस के बराबर होता है। ओके, सो लोड इम्पिडेंस के बराबर होता है। अब हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ, क्वेश्चन में एक गिवन है हमें जेड एल का वैल्यू। सो जो जेड एल, जेड एल का वैल्यू होगा वही जेड नोट का भी वैल्यू हो जाएगा। तो Z L equal to Z naught, Z L equal to Z naught equal to how much, forty plus J thirty ohm हो जाएगा। फोर्टी प्लस जे थर्टी ओम हो गया। बट यहाँ पे आंसर तो हमें कॉम्प्लेक्स में दिया हुआ नहीं है, ये वैल्यू हमें कॉम्प्लेक्स में दिया हुआ, तो इस कॉम्प्लेक्स को पहले चेंज कर लेंगे। चेंज करने के लिए क्या करेंगे, मैग्नीट्यूड को स्क्वायर रूट कर देंगे। तो मैग्नीट्यूड कितना है, फोर्टी का स्क्वायर प्लस थर्टी का स्क्वायर। ओके, सो फोर्टी का स्क्वायर कितना हो गया, सिक्सटीन हंड्रेड प्लस नाइन हंड्रेड। इसको कैलकुलेट करें तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। सो इसका वैल्यू आ जाएगा फिफ्टी ओम। तो यहाँ से हमारा Z naught that is that is characteristic impedance का वैल्यू कितना आ गया, फिफ्टी ओम। ऑलराइट, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया हमारा Z naught equal to fifty ohm. यहाँ क्वेश्चंस में कुछ छूटा हुआ है, ये क्या छूटा हुआ है, if loss line is terminated with load impedance Z naught forty plus J thirty then the Then the यहाँ पे जो है यहाँ पे होगा characteristic impedance Z naught, character characteristic impedance of the line, characteristic impedance of the line for minimum possible standing wave ratio. So Z naught हमें कैलकुलेट करना था, हमने जेड नॉट निकाल लिया, राइट। बढ़ते हैं आगे। अगेन अगला सवाल फिर है, अगेन ट्रांसमिशन लाइन से सवाल आया है, what does the standing wave ratio S W R of unity imply. ये तो आपने अभी जस्ट तुरंत ही देखा कि एस डब्ल्यू आर यूनिटी कहने का मतलब क्या हो गया, S W R equals to one है। तो जब जब भी S W R equal to one हो या मिनिमम वैल्यू पूछे तो क्या होता है, जेड नॉट जो है यानी कि करेक्टरिस्टिक इम्पीडेंस वो बराबर होता है जेड एल के, Z naught equal to Z naught होता है। तो Z Z L equal to Z naught होता है, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, transmission line characteristic impedance is equal to the load impedance, that is option C यहाँ से हमारा करेक्ट हो जाएगा। बढ़ते आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the transient response transient response of a system is mainly due to. Transient response यानी कि ये आ गया आपका कंट्रोल सिस्टम का। कंट्रोल सिस्टम से एक बेसिक सवाल है और ये सवाल थोड़ा इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि काफ़ी बार एग्जाम्स में रिपीट हो चुका है। तो किसी भी सिस्टम में ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स जो है वो होता है स्टोर्ड एनर्जी के कारण, स्टोर्ड एनर्जी के कारण ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स होता है। और ये एनर्जी कहाँ स्टोर करता है, ये एनर्जी स्टोर करता है हमारा इंडक्टर और कैपेसिटर में, इंडक्टर और कैपेसिटर में स्टोर करता है। तो ट्रांजिएंट रिस्पॉन्स होता है सिस्टम में किसके कारण, स्टोर्ड एनर्जी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है the addressing mode, the addressing mode used in the instruction JMP 2325H in case of 808 microprocessor, which one of the following is, which one of following. Okay, so addressing mode पूछा है, एड्रेसिंग मोड पूछा है किसके लिए, जंप इंस्ट्रक्शन के लिए, JMP instruction के लिए। तो जंप इंस्ट्रक्शन और कॉल इंस्ट्रक्शन, माइक्रो प्रोसेसर में दो इंस्ट्रक्शन है, जंप इंस्ट्रक्शन और कॉल इंस्ट्रक्शन। ये इंस्ट्रक्शन जो है वो फॉलो करते हैं इमीडिएट एड्रेसिंग मोड को, इमीडिएट एड्रेसिंग मोड को। ओके, सो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा इमीडिएट एड्रेसिंग मोड। जब भी जंप और कॉल इंस्ट्रक्शन का के बारे में पूछा जाए एड्रेसिंग मोड के लिए तो इमीडिएट एड्रेसिंग मोड आपका आंसर हो जाएगा। कल हमने पढ़ा था there are five types of addressing mode in microprocessor. So कौन कौन सा फाइव टाइप होता है, एक तो आपका हो गया direct addressing mode, register indirect addressing mode, implicit addressing mode, immediate addressing mode, और एक क्या होता है, और एक होता है रजिस्टर एड्रेसिंग मोड। तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है क्योंकि इस तरह के सवाल डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं।
अब क्या है negative feedback, negative feedback in amplifier. Negative feedback in amplifier के बारे में पूछा है। नेगेटिव फीडबैक की प्रॉपर्टीज क्या होती है? नेगेटिव फीडबैक में क्या होता है? नेगेटिव फीडबैक के कारण हमारा जो गेन है, सिस्टम का जो गेन होता है वो रिड्यूस होता है, और क्या होता है, बैंडविड्थ जो है वो इंक्रीज होता है, और नॉइज रिड्यूस होता है, और डिस्टोर्शन भी, डिस्टोर्शन को क्या करता है नेगेटिव फीडबैक रिड्यूस करता है। तो यहाँ से हमारा ऑप्शन डी जो है रिड्यूस डिस्टोर्शन, ये करेक्ट हो जाएगा। अगेन माइक्रो प्रोसेसर से सवाल, which one of the following is not a vectored interrupt. Okay, so interrupt micro processor में फाइव तरह के इंटरप्ट सिग्नल होते हैं, फाइव तरह के इंटरप्ट सिग्नल होते हैं। ये क्या क्या है? एक तो है आपका ट्रैप, ट्रैप सिग्नल, एक है R S T four point five, R S T five point five, R S T seven point five and I N T R. Okay, ये पांच तरह के इंटरप्ट सिग्नल है जो eight zero eight five micro processor में यूज होते हैं। ट्रैप सिग्नल को हाईएस्ट प्रायोरिटी दिया जाता है और आई एन टी आर को लोएस्ट प्रायोरिटी कहा जाता है। ओके, अब वेक्टोरेड इंटरप्ट के बारे में यहाँ पूछा है, तो वेक्टोरेड इंटरप्ट उसको बोलते हैं जो माइक्रो प्रोसेसर को जिसका वेक्टर लोकेशन पता हो उसे वेक्टोरेड इंटरप्ट कहा जाता है। तो ये जो चार ऊपर से ये जो चार इंटरप्ट सिग्नल है, that is trap, R S T four point five, R S T five point five, R S T seven point five, ये सिग्नल को, ये सिग्नल्स जो है माइक्रो प्रोसेसर को इनका वेक्टर लोकेशन पता रहता है, प्री डिफाइंड रहता है। तो ये वेक्टोरेड, वेक्टोरेड इंटरप्ट कहलाते हैं। ओके, और जिसका एड्रेस लोकेशन, जिसका लोकेशन नहीं पता हो वो कहलाता है अनवेक्टोरेड, अनवेक्टोरेड। ओके, सो यहाँ पे हम, हमें क्या पूछा है, नॉट अ वेक्टोरेड इंटरप्ट। तो इनमें से कौन सा, आई एन टी आर जो है वो वेक्टोरेड इंटरप्ट नहीं है। ओके, सो ये कल का क्वेश्चन था। कल क्या था, how many junctions are present in BJT transistor. So BJT transistor में टोटल टू जंक्शंस होते हैं। बीजेटी ट्रांजिस्टर में टोटल टू जंक्शन होते हैं, एक है एमीटर, बेस और कलेक्टर। सो यहाँ पे एक जंक्शन और यहाँ पे एक junction. So there are two junctions in BJT. Okay, so आज का आपका सवाल है क्वेश्चंस ऑफ द डे, ये आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर इसका आंसर्स देना है। Alright, so thank you for watching and video अच्छा लगे तो इसे लाइक कर देना, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे ताकि आप हमारे साथ क्लास में आगे भी बने रहें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में इसे शेयर करें। Thank you.